सनातन बंधुओं, दीपावली के समान ही कार्तिक पूर्णिमा का भी पर्व है, जिसे धर्म ग्रंथों में देव दीपावली कहा गया है। मान्यता है कि भगवती लक्ष्मी सहित समस्त देवतागण इस दिन पृथ्वी लोक पर विचरण करते हैं। जो सनातनी भाई बहन घी के दीपक अथवा तिल के तेल का दीपक जलाकर देवताओं को अर्पित करते हैं, उन्हें देवताओं की अनुकूलता तो प्राप्त ही होती है, किंतु भगवती लक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए भी एक ऐसा उपाय है जिन्हें करने मात्र से आगामी पंद्रह दिनों में उसका प्रभाव दिखाई पड़ेगा। भगवती लक्ष्मी की प्रसन्नता की लालसा रखने वाले साधकों को चाहिए कि एक स्वच्छ पात्र में पूर्णिमा तिथि के ब्रह्म मुहूर्त में उठकर उस पात्र में एक सिक्का रखें। उस सिक्के के ऊपर भगवान शालिग्राम को विराजमान करते हुए उन्हें दुग्ध, दही, मधु, घी और शर्करा से स्नान कराएं। तत्पश्चात शालिग्राम को आसन पर प्रतिष्ठित करें। भगवान शालिग्राम को आसन पर प्रतिष्ठित करते करने के बाद उन्हें भोग लगाएं और जो सिक्का स्नान से पूर्व आसन के रूप में भगवान शालिग्राम के पास रखा गया था, उस सिक्के को पुनः शालिग्राम के पास रख दें। आरती करें। दूसरे दिन भगवान शालिग्राम को उसी सिक्के पर विराजमान कराकर पुनः स्नान कराएं और वह सिक्का एक लेकर हल्दी से उस पर श्रीम मंत्र लिखें और पीले कपड़े में लपेटकर धन रखने वाले स्थान पर रख दें। भगवती की कृपा होगी और निश्चित आने वाली अमावस्या तिथि से पूर्व ही आपको उसका प्रभाव दिखाई पड़ेगा।